Hello everyone my name is Gaurav, welcome to the wsqubetech, wsqubetech मैं आपसे विकास वागत है, जैसा कि आपसे विकास होगत है, जैसा कि आपस विकास होगत है, आज हम फिर से एक xys को ले रहे हैं, और यह xys आपस 2D से related है, और यहाँ पर सारे 2D के जितने भी tools है, उनको almost यहाँ पर cover up करने की उसुस की गई है, यहाँ पर cover up करते हुए, यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो हमर पास drawings है, उसको यहाँ पर complete करेंगे, जो अपका project है, यहाँ पर लेंगे, बात करेंगे, तो आपके पास यह drawings है, कुछ इस तरह से दिख रहे हैं, अब देखें, यहाँ पर बहुत सारे tools का use किया गया, इन सभी यहाँ पर drawing को complete करेंगे, तो आपके बात करेंगे, तो आपके बाद जो नीची की देखें, आपके पास यहाँ पर क्या दिख रहा है, 160 cm के approximate दिख रहा है, यहाँ से यहाँ पर मान लेता हूँ, 500 होगा approximate, और यहाँ पर इसको मान लेता है, 300 है, इसकी length of width मान लेता है, और इसके अंदर यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस drawing को बनाएंगे, तो length और यहाँ पर हमें क्या है, यहाँ पर breath मिल चुके, दोनों मिल चुके, तो यहाँ पर मैं करूँ, rectangle का use करूँगा, और rectangle को लेते हुए, यहाँ पर dimension को use करेंगे, और dimension के लिए length के इसकी देते हैं 500, और बात करेंगे, तो width हमने देती है 300, clear, तो कुछ इस तरह से मेरी जो drawing है वो यहाँ पर आ जाएगी, और इसके अंदर पूरी properly हम इस drawing को यहाँ पर create करेंगे, अब देखें, यहाँ पर drawing करेंगे, यहाँ पर create करने से पहले मेरी जो image है, मैं उसको यहाँ पर लेक्या आता हू उसके बाद मेरे desktop पर गया, desktop पर देखें, मेरी जो image है वो यहाँ पर ready है, मुझे बिल गई है, इसको open करते हैं, open करके इसको simple सा मैं करता हूँ, okay करता हूँ, और जो मेरी relative positions है, यहाँ से इस image को देना चाहूँगा, कुछ इस तरह से रखना चाहूँगा, तो मैंने image को सकते हैं, तो हमें एक काम करते हैं, left to right की दरफ चलते हैं, सारी drawing को complete करते हुए, तो देखें, फर्स्ट फॉल देखते हैं, आपके पास क्या है, एक छोटा सा circle है, इस चोटे से circles की बारे में बात करूँ यहाँ पर, तो इसकी जो radius है, यहाँ पर 10 cm, next बात करूँ जो आपक यहाँ चोटा circle दीख रहा है, यहाँ बेसलाइन है, इससे 30 degree अवा हुआ है, तो इसलिए मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, पोला ट्रेकिंग को on करते हुए, यहाँ से मुझे यहाँ पर सारी चीज़ों को work करना पड़ेगा, तो सबसे बहले मैं क्या करूँ यहाँ पर 10 cm का radius का, जो मेरे circle से पहले इसको ट्रा करूँगा, तो इसके पास 60 cm, यहाँ पर 65 का diameter का, वो radius बना हुआ, तो सबसे बहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर unit को set करते है, यहाँ एंटर किया है, unit decimals में करना है, क्योंकि सारी चीज़े decimals में, 0.0 इसके precessence होगा, इस क्या कर दिया है, 60 press कर दिया है, तो इस तरह से मेरा circles है, वो एक ready हो चुका है, अब इस circle के inner circle मुझे एक और बनाना है, जो कि आपके पास क्या है, 10 radius का है, यहाँ बात करें, यहाँ पर चोटे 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 और circles है, लेकिन उसकी जो radius है, यहाँ पर क्या है, और वो एकदम center में, mid center में, और 4 cm के radius है, तो सबसे पहले इसका mid center निकाला जाए, तो देखें, mid center को निकाल ले के लिए, मैं polar tracking को on करूँगा, क्योंकि वो angle आपके पास क्या है, 30 degree के साथ है, तो देखें, polar tracking हमारे लिए इसलिए important है, क्योंकि हमें angles refine करता है, तो मैंने इसको 30 degree on पर कर द क्या double enter करूँगा, मैं simple सा, तो मैंने इसको remote कर दिया, और क्या कर दिया, clear, अब बात करूँगा, simple से circle command की, तो भी मुझे circle बनाना है, चोटा सा, और उसकी जो radius की बात करूँगा, वो हमारे पास क्या है, 4 cm की है, तो कुछ इस तरह से बन चुका है, अब देखें, यह जो external करूँगा, AR enter करने पार, रेकमांड आजाएगा, मेरा जो object है, उसको मैं select करूँगा, enterprise करूँगा, मेरा पास जो polar air है, मैं उसको select करूँगा, उसके पास जो मेरे center point है, इसको select करते हुए, मेरे पास यहाँ पे जितने भी items से मैंने उसको select कर लिया, और simple सा मैंने close कर दिया है, clear, आपको यहाँ पर show हो रहा है, clear, तो सबसे फ़ले मुझे एक reference line draw करने पड़ेगी, यहाँ से एक reference line draw करूँगा, जो की मेरे पास कितनी पया है, 160 cm पर, clear, तो 160 cm पर, नीचे के तरफ मुझे यहाँ पर क्या करना है, 20 cm के उपर, देखे बात करें कितना है, यहाँ यहाँ पर 20 के नीचे एक line draw कर ली, clear, तो कुछ इस तरह से line में चाहिए, अब बात करें, यहाँ पर मुझे एक circle बनाना है, जिसका यहाँ पर 5 की बात करूँ, तो वह यहाँ पर कितना है, 130 है, जैसे कि आप देख पा रहे है, यहाँ पर 5 कितना दे रहा है, 130 दे रहा है, त इसका यहाँ पर 5 बनाएंगे, 130, तो circle यूज किया, command और इस center point से मैंने क्या बनाया, 130 का यहाँ पर बना गया, तो diameter के लिए d enter करना है, d enter करने के बाद 130 का diameter मैंने प्रैस कर दिया, तो कुछ इस तरह से बन चुका है, अब बात करें, इस center से आपके बात जो radius 25 का यहाँ पर इसके बीच वाला part है, इसको हम बात में बनाएंगे, क्योंकि यह दोनों circle का jointed part है, तो पहले हमारे जो circle part है, उसको complete कर लेता है, clear, अब देखें, बात की जाए, यहाँ पर box बना हुआ है, जिसके बात करें, तो यहाँ पर height है, यहाँ पर 5 cm है, और बात करूँ यहाँ पर करने है, यस, आप चाहें, तो ribbon pass enable कर सकते हैं, बट अब हम यहाँ पर सारे command के बारे में, one by one चीजे सब सीख सके हैं, तो इससे बढ़िया हम यहाँ पर क्या करेंगे, command को use करेंगे, और command के थुरू ही यहाँ पर properly work करेंगे, तो command को use करते हैं, यहाँ पर हम आर पास क्या है एक rectangle है, 5 and 20 का, जो कि हमें यहाँ पर draw करना है, तो देखें, मैंने पहले यहाँ पर rectangle वाना लेता हूँ, rectangle के जो dimension है, वो यहाँ पर दे देता हूँ, और dimension के लिए जो इसकी length है, वो यहाँ पर 20 है, तो मैंने 20 enter की है, और जो इसकी width है, वो मैंने 5 enter कर दिया, तो कुछ इस यहाँ पर इसका जो center point है, यहाँ पर मूव कराना है, जैसका यहाँ से midpoint होना चाहिए, तो यहाँ पर मैं करूँगा, move command के लिए, करूंगा सिम्पसा इमेंटर करते हुए देखें मेरा जो उब्जेक्ट किया इसका जो चूछ किया और यहाँ पर इसका जो पॉइंट का पॉइंट है कहा गया इसका इसका और प्रेस कर दिया कुछ इस दिए अब देखें बात करें यहां पास यह object कितने हैं उसके पाइंट करते हैं तो यहां पर हमारे पास क्या है एक कट लगा हुआ है यहां इन दुनों के बीच में जॉइंट नहीं है इसलिए मुझे यहां पर क्या करना पड़ेगा उसको बन करने के बाद में सीम्पल साय जो हमारे पास यहां पर है यहां करके देखें यहां पर तो मैंने इसको select किया तो अभी तक हमारे पाद जो यहां पर objects है वो यहां पर trim नहीं हुआ है clear तो यहां पर मैंको यह जो boxes है इसको trim करना था basically तो यहां पर मैं इसको move command की तरह भू करूंगा यहां पर object को, तो मेरा object देखिए, यहां पर trim नहीं हुआ है, बलकि यहां पर मुझे क्या करना था, करना था यहां पर यह जो पूरा है यह जोंट जर्थ में यहां पर इसको ट्रिम करना था उसके बाद उसके बाद लिया ऊपर की तरफ पर लिया ओके इसके बाद मैंने यहां पर लेके बात करूं से पर सब्सक्राइब करना है तो मैं आपर ने यहां पर 20 है तुम्रें 20 कर दिया है यहां पर नीचे की तरफ हमारा पास कितना यहां पर 5 है यहां पर 20 एंटर कर दिया उसके बार बात करूँ यहां पर ओफर की तरफ तो यहां पर मैंने जॉन कर दिया तो कुछ इस तरह से बन चुका है आब दिखें यहां से मुझे इसको रिमू करना है तो मैं से सिंब्पर से इसको सेलेक करूंगा लिएट कर दिया और यहां पर यह यह囉 par और यहला पार्ट को मेरे को ज्वाना है कितने पार्टे साल यहां पर कितने पार्ट है यहां से पात कितने हैं और यह उसके लिए कि इसको मानते हुए यहां पर number of items को कर देता हूं मैं simple यहां पर number of items हो चुका है मेरे पास 8 इसको कर देता हूं मैं close इस तरह से मेरा object यहां पे बीच में cutting है यहां पर यह बीच क्वारा part है यह सारे cut करे हुए है तो मुझे वह कट करके ही बनाने पड़ेंगे तो उसके लिए मैं क्या करूँगा यहां पर यहां पर क्या कर हाँ पर यहां पर मैं एक साथ कर रहा हूं मैं इसलिए यहां पर आपके सारी चीज़ों को up समझा रहा है ताकि आप यहां पर सारे प्मांद को यहां पर सीख करना है कि किस करना में का अब ₹ मुआ सब्सक्राइब करें यहां पर से ज्वांट्ू एमिद्ध कर देते है कमाड का यूज़ करेंगे और इस तरह से मेरे जो ब्रग्जच से हैं सभी को वन बैट अपने क्या किया आपके जो अपजेक्स न ही को आप सेलेक कर लिजे यस आपके जो और सरकल है उसको वापस वापस बना सकता है तो इस तरह से हमारा जो अब्जेक्स है यहां पर रेडी हो चुका है इंसाइड वाला अब देखिए यहां पर बात करें यहां पर आपके पास यहां से नीचे की तरफ से आपके आपके पास 17 सब्सक्राइब करें यहां पर आपके पास यहां से एक और यहां पर देख पा रहे हैं तो यहां से हमें क्या करना है करना है यहां से यहां पर आप पास पॉइंट से आप इस सार्कल के यहां पर द्रॉ करते हुए और यहां मेरे पास क्या होगा यहाँ पर मैं ऐसे अब मुझे सारे के सारी जगह क्या बनाना है यहां पर सब जगह क्या है वह सारे सरकल समय यहां पर बनाने है और उपर और नीचा वाले की बीच यहां पर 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 यहां प इसी तरह के से बात करें तो आपके बात करें तो आपके बात करें तो यहां पर यूस करते वे टाइट को यूस किया मेरा फर्स टेंजेंट को सेलेक्ट किया करना है इसके बात करें मेरा फर्स टेंट करना है उसके बाद किरें यहां पर टो मुझे क्या करना है एक और लाइन ड्रॉब आपके पास इस लेकिन उससे पहले एक्स्ट्रा पार्ट है इसका वह हम यहां पर यहां पर करते हैं तो फॉर्स्ट मैंने इसको डेलेट किया सेकें यहां पर इनर वाला वह हम कर सब्सक्राइब करते हैं यहां पर इसके इसको करेंगे यहां पर यहां पर इसको पार्ट से सभी हुल रिमूओ करेंगे यहां पर आपके बात करें यहां पर यहां पर उपर की तरफ यह इस तरह के शेप बना नहीं है लेकिन यह आपके बास क्या है पैरलल है इस यहां पर आपके बात कर रहे हैं इसकी इन दुनों के बीच की वह यहां पर साइज लेते हुए यहां पर मुझे पैरल लाइन ड्रोगर नहीं है उसके लिए मैं यहां पर उपसेट कमान का यूज़ करूँगा और डिस्टेंस देदूगा मैं 20 की और मेरा जो अब्जेक्स है उसको यूज़ करते हुए मैंने यह पैरल लाइन को ड्रोग करने के लिए अब बात करें सेप्सक्ति एक लाइन के और वह लाइन के है वह सारी सरकल बने वह तो वो भी हम बना देंगी तो सबसे पास सींटमेंटर के फsmoo करने यहां पर चाल करना जारी है तो सरकल के लिए सींटर करते हुए यहां पे यह पर इसको फॉर्सट और यहां पर मैं यहां पर यहां पर रहा हम यहां पर शेंटमेटर के शॉर्ड देदी हैacă influencing बात करें तो यहां पर मुझे ट्रिम करना बढ़ेगा बाकी वाली चीज़ों को तो मैंने ट्रिम कार्ड लिए डबल एंटर करते हुए जो मेरा पार्ट है मैं इसको सारी को रिमूव कर दिया जिसकी जरुवत मुझे यहां पर एक्चुल में नहीं है और मुझे इस वाले पा यहां पर एक्स्टा बार्ट है यहां पर दिलर करता हूँ जो कुछ इस तरह से मेरा अबस्त करें अब बात करें ऊपर कि थरफ तो यहाँ पर इक पर के चो है यहाँ पर के लिए से से किया और यहाँ वह दो, का एक सर्कल बना लिया तो यह मैं ऐसे यूज करते हुए सारी को मैंने ट्रिम कर लिया यहां पे पास इक चोटा से यहां मैं तरह से आपको यहां बहुत च्रीजग का सॉप स्थ चल्सेडe चे करहाँ रहाएं इसलिए आप साथ-साथ ही च्रीम कमाइब करते रहें तो यहाद अच्छा रहेगा यहां पर तो सई आले पार्ट को न भूले इस तरह से आपका जो आपके पास नीचे आला जो पार्ट है वो रेडी हो चुका है अब बात करें आपके पास उपर आले पार्ट की तो देखिए उपर आला पार्ट बनाने से बहले सबसे इंपॉर्टन चीज है यहां पर आपको एक आर्क बनाना ह है तो मैं सिंपल सा यहां पर करूँगा और वह भी कौन से यूज़ करना है में start and radius वाला क्यों करना है यहां पर starting point हमें पता है ending point पता है प्लस इसकी radius भी हमें पता है start and radius का यूज़ करेंगे जो कि यहां पर 30 अंगल पर लाइन बनानी पड़ेगी तो मैं बना लेता हूं यहां पर यहां पर आगया जो base point है उससे 30 तरह से आपके पास मिलेगा यहां पर यहां पर यह हमारी baseline यह बेस्लाइन और इसके अप्रॉक्सिमेट यहां पर वैल्यू मानेगे यहां पर आपके आपके पास center circle से लिया यहां पर यहां से 30 बनाना से 60 बनानाए टो यहां करते हुए बेस्लाइन बेस्लाइन बना लेते हैं यह आपके लाइन उसके बाद करें यहां से यह वह दिब् judo यह आप अब इसके फूर मुझे क्या बना है यहां पर आर्क रहा करूंगा तो आर्क के लिए क्या करूंगा स्टार्ट एंड डेडियस करूंगा यहां भी बात करें तो आप यहां से ले सकते हैं और देखें आपका जो आर्क बन रही है वह आपके पास रिवर्स डारेक्सिंबर बन सकते हैं यहां पर क्या कर सकते हैं यहां पर कितनी है 144 तो यहां पर 144 मैं इसकी रेडियस बन चुकी है तो इस तरह से हमारे बास बन चुका है तो अमारे पास यह एक्ट्र पॉइंट है तो हमारे पास जो एक्ट्र लाइन से पहले मैं उसे भी डिलिट कर देता हूं तो यह इन दोनों लाइन के बीच का गैप है वह यहां पर 20 का है यह दोनों पैललल्स है इसलिए मुझे यहां पर बनाना है दूसर यहां पर आपके बास करवेचर है जो कर आपका 10 और 12 रेडि सबसे बहुत करूंगा उप्जेट गमाड के उसको बनाना है और नीची की तरफ मैंने प्राइस कर दिये तो इस तरह से मेरा जो अब्जेक्ट से वह मुझे मिल गया अब दीगे यहां पर बात करें सबसे पहले आपके वास 12 और 10 रेडियस के यहां पर दूसर बनाने क्लिय करूँ उसलिए मैंने यहां पर यूज किया और यहां पर आगे जो फॉर्स टेंजेंट है उसके बात करें बीच में जो सरकल से उसके बारे मैं बात कुरूँ सा तो वह आपके पास यहां पर है तो यहां पर यहां पर बना रहा हूं अब बाकि चीजह जरुवत करना पागा तो यह बात करूंब यह जरूवत नहीं है यह कि यहां आपके बीच्टे करता हूं इसको सलेक्कर करके डिले मैं इस तरह से क्लिया यहां पर कोई चीज यहां पर नहीं है यहां पर यहां पर देंगे और और इस object के अंदर हमें इसके और कोई जरूत नहीं है तो इसको मैंने डिल कर लिया है अब बात करें यहां पर यहां पर यहां पर यहां करते हैं थोड़ासा डार की यहां पर करनी है हाँ कहा है शक्ट है हैसके लिए इस तरह से हमारा जो यहां पर बंच चुपा अब दीगे इस object के Post और हमें क्या करना है सबसे तो बहुत करें के हम् tão क्माल्ण हो सारी हम यहां पर कंदे हैं यहां नेक्स्ट बात करें यहां पर टेक्स के बारे में तो मुझे टेक्स को बढ़ाना है तो टेक्स को कर देता हूं यहां पर एप्रॉक्सिमेट 3 कर देता है उसके बात करें यहां पर कलर के बारे में तो कलर मुझे यहां पर यलो करना है नेक्स्ट बात करूँ यहां पर मैं कर द के लिए तो रेडिस कर लेते हैं सब को पहले इतनी भी है सारी मिजरमेंट कर लिता है तो रेडिस कमांड के लिए इस सरकल को चूज किया और इसकी जो रेडीस मेरे बहार निकाल दी लिया मेरे object के हिसाब से जो मेरी यहां पर dimension measurement हो रही है वो यहां पर कावी छोटी है तो एक काम करते हैं थोड़ी सी dimension को बड़ी कर देते हैं तो dimension के लिए d enter किया है मैंने यहां पर modify किया यहां पर उसके बाद बात करें यहां पर text की size के वरा में तो text की size मैं कर देता हूँ 5 तो 5 अच्छी है यहां पर okay set current and close फिर उसके बाद मुझे radius कामान की जूश करते हुए मेरा object से मैं उसको select किया यहां पर रेडियस की 30 है बात करें इंसाइट radius के बारे में तो यहां पर इसकी इसकी इस पूर दे रखी है बात करें नेक्स्ट यहां पर तो मुझे इसकी इसकी इस निकालनी है तो यहां पर इसकी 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 अब बात करें यहां पर भी रेडियस को सबसे पहले मैं रेडियस को सब्सक्राइब करूँगा यहां पर इसकी डायमीटर पता करना है था तो हम यहां पर डायमीटर के लिए डायमीटर को सब्सक्राइब करेंगे मेरा जो अबजेक्ट है मैं इसको सब्सक्राइब करूँगा बढ़ेंट इप्शन है मिश्थ जो यहां पर रमागा तके यहां पर औख लो बीड़ तो है इसको इसको कर देता है यहां पर यहां पर जो मेरे जो सर्कल्स है वो यहां पर एक्च्वल में 50 का है और यहां पर यह सर्कल्स 52 का बन चुका है तो इसलिए मुझे यहां पर करना पड़ेगा इसको सलेक्ट करना पड़ेगा इसको इसको उरेक्ट करते है और यहां पर इसकी जो रडियास रहे तो निकाल लेते हैं रेडियस निकाल ले यहां पर सबसे बहले तो यहां पर इसकी जो रेडियस है यहां पर और यहां पर निकाल दी है अब मेरे पास है है यहाँ पर linear dimension के लिए dimension डामेंशन करूँ का री 73 है यहाँ से पॉंट रखी पीच जो है वह मेरे पास 20 है नेस्ट बात करूँ है यहाँ पर इस बात करने हैं तो मैं less वल कूर रहिए धिक्त बात करनी है यहांपर इस यहां पर यहां से इस पॉइंट को लेते हुए यहां पर मेरे पास 167 डाइमेंशन है वह यहां पर आचुगी है सारी यह आपका सेंटर इस तरह से यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर कर सकते हैं उनको यहां पर कर सकते हैं तो आप इस तरह से और भी ऑब्जेक्स बना सकते हैं और इहां पर इस तरह से और भी चीजों को तूस को यूज करते हुए आप इस तरह से अगले विडियो के साथ तब तक आप हमारे साथ बने रहे हैं थैंक यू वर वाचिंग इस वीडियो